हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे अपने वार्षिक परीक्षा 2024 क्लास 9th के लिए गणित के पेपर के Solution के बारे में। आपके अगर अभी मैथ्स का एग्जाम होना बाकी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें जाकर आप जिन जिलों में पेपर हो चुके हैं उनके ओरिजिनल पेपर देख सकते हैं और बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं और यहाँ से भी आपके बहुत से क्वेश्चन रिपीट होंगे। अगर आपके और भी कोई एग्जाम होना बाकी है, चाहे आपके सामाजिक हो या फिर विज्ञान हो, संस्कृत, हिंदी, गणित, English, जो भी पेपर बाकी है सबके पेपर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और मैथ्स के, साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए अपने इस पेपर का Solution देखते हैं। सबसे पहला हमें प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी अपरिमेय संख्या है? Which of the following are irrational numbers. कौन सा है जो इरेशनल नंबर है? ठीक है, तो ये एक परिमेय संख्या है क्योंकि इसको हम p बट्टे q के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है ना, जहां पर q क्या जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये परिमेय संख्या है, ये अपने जो है ना ये परिमेय संख्या क्योंकि इसका आंसर तीन आ जाएगा। ठीक है, इसमें रूट दो और रूट दो अगर हम इसको सॉल्व कर लें तो यहाँ पे एक आइडेंटिटी लगती है अपनी सर्वसमीका। ठीक है, जिसमें क्या होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, इसका अगर हम Solution करें तो A square minus B square होता है। ठीक है ना, वो यहाँ पे लगेगा तो अपने क्या आएगा, दो का स्क्वायर माइनस रूट टू का होल स्क्वायर ये बनेगा और ये चार माइनस दो बराबर टू, इसका आंसर टू आएगा। तो ये भी इरेशनल यानी परिमेय है। ये अपने अपरिमेय यानी इरेशनल नंबर होगा क्योंकि इसमें जो ये रूट थ्री है नीचे, इसकी वैल्यू जो होती है वो अपने क्या होती है, अपरिमेय होती है। ठीक है ना, इरेशनल होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, x माइनस थ्री इस बहुपद का एक गुणनखंड है। गुणनखंड का मतलब हो गया कि ये जब वैल्यू इसमें रखें तो वैल्यू इसकी जीरो बनेगी। ठीक है, तो a का मान निकालना आपको, find the value of a। ठीक है, तो जहाँ पे अपने x लिखा हुआ ना, देखिए यहाँ पे x minus three is equal to लिख दीजिए जीरो। ठीक है, अब x बराबर ये जब माइनस तीन उधर गया तो प्लस का तीन, जहाँ x है वहाँ पे हम लिख देंगे तीन। ठीक है ना, चलिए इसमें वैल्यू पुट करते हैं। पहले x का स्क्वायर मतलब थ्री का कर दीजिए आप स्क्वायर, माइनस ए का ए लिखिए और x की जगह लिख देते हैं थ्री और माइनस पंद्रह और बराबर लिख देंगे सामने ज़ीरो। ठीक है, अब देखिए ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा माइनस थ्री ए और माइनस पंद्रह बराबर जीरो। ठीक है, अब ये पंद्रह उधर जाएगा, इस साइड भेजेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का पंद्रह। ठीक है ना, तो हमने इधर भेजा इसको तो ये हो गया नौ माइनस थ्री ए बराबर पंद्रह। ठीक है, फिफ्टीन हो गया। अब माइनस थ्री ए, ठीक है ना, यहाँ माइनस था, माइनस थ्री ए और पंद्रह, और इस नौ को उधर भेजेंगे ये हो जाएगा माइनस का नौ। ठीक है, इसके माइनस करेंगे तो minus three A is equal to छः आया और ए का मान हो जाएगा अपने छः बटे माइनस तीन, तो इसका डिवाइड लगाएंगे तो माइनस टू अपने आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो अपने ए का मान होगा ये कितना होगा, माइनस दो, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है ना, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपने, अक्षों के प्रतिच्छेद बिंदु को क्या कहते हैं? तो जहाँ अक्ष प्रतिच्छेद करते हैं इस बिंदु को हम कहते हैं मूल बिंदु, ठीक है ना। क्या कहेंगे? मूल बिंदु यानी ओरिजिन कहेंगे, ठीक है ना। इसमें ऑप्शन सी लिखा हुआ है, इसमें ऑप्शन ब लिखा हुआ है, ठीक है। English में और हिंदी में ऑप्शन अलग है, बाकी आंसर दोनों में यही होगा, ठीक है, ओरिजिन या मूल बिंदु, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपके जिले में जैसे ही पेपर हो तो उसके क्लियर फोटो खींच के आप eight double zero three four one two four double eight इस नंबर पे ज़रूर भेज दें, ठीक है। और आपको टेंथ में भी इसी प्रकार का बेहतरीन कंटेंट मिलता रहेगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमें बोला है y is equal to two x minus three, मतलब y बराबर दे दिया है दो एक्स माइनस तीन, और y का तो मान है पाँच है, लेकिन x का आपको निकालना, तो y की जगह हमने पाँच लिखा बराबर दो एक्स, ये जो तीन है इसको हम इस साइड ले आएंगे, तो जब हम इस साइड लाएंगे तो ये क्या माइनस का है, इधर आके प्लस का हो जाएगा, पाँच तो प्लस का था, ये भी अपने क्या यहाँ लिख देते हैं थ्री, ठीक है ना, तीन, तो ये जोड़ने से बन गया आठ, तो वैल्यू हो जाएगी दो एक्स बराबर आठ, और x का मान आ जाएगा अपने आठ बट्टे दो बराबर चार, भाग देने पे कितना आएगा, चार आएगा, तो ऑप्शन अपने डी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। x की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने, चार आ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो भिन्न रेखाएं अधिकतम कितने बिंदुओं को प्रतिच्छेद कर सकती है? तो दो अगर रेखाएं ये अगर दो रेखाएं दो भिन्न रेखाएं अधिकतम कितने बिंदुओं को प्रतिच्छेद कर सकती है? तो दो रेखाएं सिर्फ एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है। मान लीजिए ये गया और ये गया, ये दो भिन्न रेखाएं एक ही बिंदु पे यहाँ से प्रतिच्छेद करके जा सकती है, और वापस ये रेखा कभी भी ऐसे, क्योंकि रेखा सीधी चलती है हमेशा, तो ये प्रतिच्छेद नहीं करेगी। तो इसका answer at what maximum number of points can two distinct line intersect, ठीक है ना, तो अपने एक ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक कोण अपने संपूर्ण कोण का तीन गुणा है तो कोण का माप होगा। कहने का मतलब an angle is three times of its supplementary angle then what will be the measure of the angle. क्या मेजरमेंट होगा? तो हम जानते हैं कि संपूर्ण कोण है ना, दोनों कॉम्प्लीमेंट सप्लीमेंट्री एंगल मिला के कितने होते हैं, अपने 180 के होते हैं, ठीक है। और बोला कि एक तीन गुणा, तो एक एक्स है और दूसरा थ्री एक्स है, ठीक है, तीन गुणा है, तो इनको मिला के कितना बनना चाहिए, वन एटी, एक सौ अस्सी बनना चाहिए। तो हमने कहा अगर 180 बनेगा तो ये बन गए जोड़ने से चार एक्स बराबर एक सौ अस्सी, ठीक है। और अब ये चार हम यहाँ से हटा देते हैं और इसके नीचे डिवाइड में लगा देते हैं। अब भाग दिया तो हमने चार चौक सोलह, यहाँ दो बचेगा, चार पंजे बीस, पैंतालीस आया, ठीक है। तो x का मान पैंतालीस आया। अब क्या पूछा है कि कोण का माप, मतलब जो तीन गुणा है ना उसका माप बताइए। तो तीन गुणा वाला तीन एक्स था तो थ्री इंटू फोर्टी फाइव कर देंगे, तो इसका गुणा किया तो पच्चीस, हासिल गई दो, तीन चौक बारह, तेरह चौदह, वन फोर्टी फाइव, ठीक है ना, तीन चौक बारह, तेरह चौदह, ठीक है, वन फोर्टी फाइव ऑप्शन में नहीं है, मिस प्रिंट कर दिया, गलत कर दिया गुणा। देखिए चारों पाँच तीन पंद्रह, अच्छा ठीक है ना, मिस्टेक की, ये है फोर्टी फाइव और तीन से करना तो पाँच तीन पंद्रह, कैरी एक ही जाएगा यहाँ से लेना, तो तीन चौक बारह और तेरह, एक सौ पैंतीस आएगा, ठीक है ना। तो अपने ऑप्शन क्या हो गया, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। फिर अगला अपने से सेवन्थ क्वेश्चन पूछा है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्या अगर कोई ट्रायंगल है जिसमें सी सबसे बड़ा एंगल है तो सत्य क्या कथन होगा। If C is the greatest या largest angle in a triangle then the true statement is. देखिए ट्रायंगल बनाइए इस प्रकार का, या कोई भी एंगल बनाइए चलेगा, ठीक है। त्रिभुज में बोला यह गया कि ये एंगल जो बना रहे हो ना, जो सबसे बड़ा बना रहे हो उसका नाम सी दे दो, फिर इधर ए लिखो बी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, ऊपर लिखो नीचे लिखो चलेगा, ठीक है। अब कौन सी बात सत्य है, तो देखो ए बी और बी सी, मतलब ए बी और बी सी ये बराबर होगी, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आप जानते हैं जो एंगल बड़ा है उसके सामने वाली साइड भी बड़ी है, बस ये ध्यान रखिए, जो कोण बड़ा है उसके सामने वाली भुजा हमेशा बड़ी होगी, मतलब ए बी बड़ी होगी और बाकी कोई भी भुजा होगी वो छोटी होगी, तो ए बी जहाँ पे बड़ा होगा वो अपना सही होगा आंसर। अब देखिए ए बी, ए बी यहाँ पे छोटा है, ए बी यहाँ पे छोटा है, यहाँ बराबर है, यहाँ ए बी बड़ा है, तो अपने ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है, formula for the area of a triangle is. तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, और त्रिभुज का हीरोन के फॉर्मूले दे रखे हैं इधर, ठीक है ना। ये होता है अपने अर्ध परिमाप यानी एस का मान, ठीक है। और यहाँ पे ये होता है हीरोन फॉर्मूला, ठीक है ना, जिसमें S, S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो देखिए अर्ध गोले का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. और आसान क्या कर दिया, सबके पीछे पाई दे रखा है, इसका मतलब ये हुआ कि पाई की वैल्यू चेंज नहीं करनी है, तो हमें आर रखना पड़ेगा, यहाँ पे पाँच रख दीजिए आर की जगह, तो ये हो जाएगा पाँच का स्क्वायर पच्चीस और पच्चीस को तीन से गुणा कर लीजिए पिचहत्तर, तो पिचहत्तर पाई, सेवेंटी फाइव पाई जो होगा वो करेक्ट ऑप्शन होगा। तो देखिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा अपने पिचहत्तर पाई, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं जिसमें हमसे पूछा गया है कि ये दे रखा है और इसका हमें निकालना मीडियन यानी माध्यक। तो माध्यक निकालने के सिंपल सा तरीका क्या, माध्यक में आप सभी नंबर्स को क्या असेंडिंग ऑर्डर यानी कि आरोही क्रम में लगाइए। आरोही मतलब छोटा पहले फिर बड़ा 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 ऐसे, ठीक है। तो देखिए सबसे छोटा कौन सा है, दो है, फिर कौन है, फिर है तीन है, फिर कौन है तीन के बाद, तीन के बाद पाँच है, ठीक है ना। पाँच के बाद कौन सा आएगा, पाँच के बाद सात है, ठीक है ना। सात के बाद आठ है, आठ के बाद नौ भी है, नौ के बाद ग्यारह। एक बार काउंट कर लेते हैं, तीन तीन छः सात नंबर, तीन तीन छः सात नंबर, ठीक है, सही लिख दिए, ठीक है। अब क्या करना, माध्यिक में बीचों बीच देखिए तीन नंबर इधर कर दिए, तीन नंबर उधर कर दिए, ये बीच वाला अपना उत्तर है सात। तो अपना माध्यिक क्या होगा, इसका मीडियन क्या होगा, सेवन, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए अगर ये ज़्यादा नंबर होते हैं, जैसे कि यहाँ मान लीजिए नंबर ये तो सात थे, आठ होते तो मान लीजिए यहाँ एक और हो जाता तेरह, ठीक है, तो क्या करते हैं, इन दोनों नंबर का जोड़ करते हैं और दो का भाग लगाते हैं, पंद्रह बट्टे दो करते हैं और साढ़े सात अपना उत्तर आता है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो इसमें अपने ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तीन संरेख बिंदुओं से गुजरने वाले वृत्तों की संख्या, देखिए संरेख है, संरेख मतलब एक ही लाइन पे तीन पॉइंट है ऐसे, तो उन पे वृत्त मतलब त्रिभुज बन सकता है क्या? त्रिभुज पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना, पॉसिबल ही नहीं है, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो दी गई जो परिमेय संख्याओं के मध्य अपरिमित रूप से संख्याएं होती है, कहने का मतलब हमें कोई एक और दो दे दिया, इनके बीच में हमको पता लगाना there are infinitely many numbers between two given rational number. दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनेक परिमेय संख्या, यहाँ लिखेंगे परिमेय, परिमेय यानी यहाँ लिखेंगे हम रेशनल, ठीक है ना, रेशनल, बहुत सारे परिमेय संख्याएं हो सकती है बीच में, ठीक है ना। Many rational numbers between two given rational numbers, ठीक है ना, दो नंबर के बीच में अनगिनत रेशनल नंबर्स हो सकते हैं, ठीक है। वाई अक्ष पर स्थित सभी बिंदु का भुज होता है, the abscissa of all point situated on Y axis is, तो वाई अक्ष पे जितने भी बिंदु होते हैं उन सब का भुज जो होता है वो जीरो होता है हमेशा। क्या होता है, वाई पे जितने भी मतलब एक्स की वैल्यू, अगर कोई पॉइंट वाई पे है, इस लाइन पे है, तो उसमें एक्स का मान हर जगह जीरो रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको शून्य लिख देना दोनों जगह, ठीक है। अगला देखते हैं, एक अद्वितीय रेखा कम से कम बिंदुओं से गुजरती है, a unique line passes through at least points. तो एक अद्वितीय रेखा है वो कम से कम कितने बिंदुओं से गुजरती है, ये आपको आंसर देना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी चतुर्भुज के अंतःकोणों का योग होता है, the sum of interior angles of a quadrilateral is, तो ये हमेशा 360 होता है, ठीक है ना, 360 डिग्री होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी त्रिभुज की भुजाएं ए बी सी है तो सेमी पेरीमीटर बताना है, यानी अर्ध परिमाप बताना है। तो हमने अभी बात की थी, अर्ध परिमाप होता है ए प्लस एस बराबर A plus B plus C बट्टे दो, ये होता है अपने अर्ध परिमाप, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोले की त्रिज्या जो अपने को दे रखी आर है और गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र आ, हम लिख देंगे यहाँ पे फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। ये होता है अपने गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे अपने को सत्य असत्य बताना है, ठीक है। जिसमें पहला क्वेश्चन है, बिंदु दो कॉमा चार व माइनस दो कॉमा चार ये एक्स अक्ष से समान दूरी पर है क्या, ये पूछा हमसे। तो देखते हैं यहाँ पे अगर हम ऐसे बना लें तो पूछा ये एक्स अक्ष वाली लाइन है, यहाँ पे आपको देखना वाई, यहाँ पे वाई एक तो प्लस चार पे है, मतलब यहाँ पे पॉइंट कहीं यहाँ पे पॉइंट होगा, और इसमें दो और चार मतलब यहाँ पॉइंट होगा, तो यहाँ भी चार का डिस्टेंस है, यहाँ भी चार का डिस्टेंस है, तो एक्स अक्ष से ये समान दूरी पर है, तो आप लिखेंगे सत्य।
ठीक है ना, यहाँ पे सत्य लिख देंगे पहले अठारहवें में, ठीक है। फिर एक शांत रेखा दोनों और अनिश्चित रूप से नहीं बढ़ाई जा सकती, a source line cannot be extended both ways and infinitely, तो ये होगा फॉल्स, असत्य, क्योंकि हम उसको बढ़ा सकते हैं, एक शांत रेखा को दोनों ओर हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, ये गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी आर त्रिज्या और एल तिर्यक ऊंचाई वाले शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई आर एल होता है। तो देखिए पाई आर एल क्या होता है, शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है, ठीक है ना। और यहाँ पे पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है तो पृष्ठों का जो क्षेत्रफल होता है वो होगा पाई आर और आर प्लस एल, ठीक है ना, ये लिखेंगे आप। तो इसमें लिखेंगे असत्य, असत्य या फॉल्स लिखेंगे, ठीक है, ये होता है क्षेत्रफल, ठीक है। और वक्र पृष्ठ पूछते हैं तो ये सही हो जाता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपने, जिसमें हमसे पूछा मूल बिंदु से इस पॉइंट की दूरी ज्ञात करिए। तो देखिए ये पॉइंट कैसे निकालेंगे, ये मूल बिंदु है मान लीजिए, और ये पॉइंट कहाँ होगा, एक्स माइनस का छः और वाई होगा आठ, तो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब इस तरह से हमने बना लिया। तो ये कहीं यहाँ कहीं पॉइंट होगा, ठीक है ना, अंदाजे से यहाँ हमने बना लिया। अब ये मूल बिंदु से कितना दूर है, ठीक है ना, तो ये मूल बिंदु से कितना दूर है, तो यहाँ पे एक सिंपल सा सूत्र जो आप टेंथ में भी पढ़ोगे इसको, ठीक है ना, मूल बिंदु से दूरी ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, जिसमें हम लिखते हैं कि ए स्क्वायर और यहाँ लिखते हैं प्लस बी स्क्वायर, ठीक है ना, ये सूत्र लगाते हैं। तो इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, या एक्स और वाई मान लेते हैं तो भी चिंता नहीं, ठीक है। तो छः माइनस छः का होल स्क्वायर प्लस आठ का होल स्क्वायर, ठीक है, ये होगा छत्तीस प्लस अपने इसका लिख देंगे चौंसठ, ठीक है, दोनों मिला के हो गए सौ हो गए, और सौ का जब रूट लिखेंगे तो आएगा दस यूनिट, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, मूल बिंदु से दूरी है दस इकाई, दस इकाई या दस यूनिट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपने, जिसमें हमसे पूछा है कि ये इक्वेशन दे रखी है, y का मान आपको सात दे रखा है, ठीक है, वैल्यू y की है वो सात है, तो आपको बताना x का मान, तो जहाँ y लिखा है उसकी जगह हम वैल्यू पुट करा देते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होगा आंसर। तो देखिए टू एक्स प्लस वाई की जगह सेवन और सामने है थ्री, ठीक है। अब two x is equal to three और सेवन को उधर ट्रांसफर कर दिया तो माइनस का हो गया सेवन सात, ठीक है। तो two x is equal to कितना आ गया, माइनस का चार। अब x बराबर होगा माइनस चार बट्टे दो, तो x की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू, ठीक है ना। तो इसमें अपना आंसर कितना आएगा, x का मान कितना आएगा, माइनस दो, x बराबर माइनस का टू आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हमसे पूछा है समपूरक कोण किसे कहते हैं। तो दो कोणों का योग x प्लस वाई ले लो भले, ठीक है, जब दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है उसे हम कहते हैं समपूरक कोण, ठीक है।
फिर पूछा है कि त्रिभुज के कोण है इस अनुपात में, तो त्रिभुज के कोण ज्ञात करिए, तीनों कोण। तो देखिए ये दो एक्स है प्लस तीन एक्स प्लस चार एक्स बराबर कितना, एक सौ अस्सी लिख देते हैं, ठीक है। अब सबको जोड़ लीजिए तो ये हो जाएगा नौ एक्स, ठीक है, नौ एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। तो x का मान कितना आ गया, एक सौ अस्सी में हमने भाग लगा दिया नौ का, तो कितना आ गया अपने दो बार गया बीस डिग्री, ठीक है। तो x का मान बीस आया, तो पहला कोण होगा दो एक्स था ना, ये हो गया दो इंटू बीस बराबर हो गया अपने चालीस डिग्री, ठीक है। दूसरा था अपने तीन एक्स, तो ये होगा तीन इंटू बीस बराबर हो गया साठ डिग्री। नेक्स्ट था अपने चार एक्स बराबर चार इंटू बीस, तो हो जाएगा अपने अस्सी डिग्री, ठीक है ना। तो ये तीनों कोण इस प्रकार से निकल जाएंगे, ठीक है। फिर हमसे पूछा है कि शंकु का आयतन ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। तो शंकु का आयतन होता है अपने एक बट्टे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। ये अपने शंकु का आयतन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये हो जाएगा शंकु का आयतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई हमको दे रखी है पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई भी दे रखी है चार सेंटीमीटर, व्यास ज्ञात करना। तो देखिए शंकु बनाइए इस प्रकार से, ये शंकु, ठीक है, इसमें ये ऊंचाई है और ये वाली तिर्यक ऊंचाई है और अपने को ये नीचे वाली पूरी लाइन ज्ञात करनी है। इसका मतलब पहले हमें ये आधार निकालना पड़ेगा इस समकोण त्रिभुज का। तो देखिए इसकी तिर्यक ऊंचाई यानी ये पाँच है, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर, ये चार सेंटीमीटर है, तो ये आ जाएगी तीन सेंटीमीटर। कैसे, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है ना। ये तीन आ गई और अपने को पूरा ये चाहिए तो ये इसकी डबल होती है, ठीक है ना, व्यास त्रिज्या का डबल होता है, तो ये हो जाएगा छः सेंटीमीटर। तो इसका आंसर क्या आएगा अपने शंकु का व्यास बराबर हो जाएगा छः सेंटीमीटर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समांतर माध्य ज्ञात कीजिए, यानी कि find mean of the numbers. इनका मीन, मीन मतलब हो गया आप सबको जोड़ लो, पाँच प्लस आठ प्लस चार प्लस दस प्लस छः प्लस नौ, इन सबको जोड़ के नंबर कितने हैं, छः नंबर, इनका छः का भाग लगा दीजिए इसमें, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको बहुलक यानी मोड पता करना है। मोड क्या होता है, जो हाईएस्ट नंबर आया उसे मोड कहते हैं। हाईएस्ट बार कौन आया, यहाँ पे चार, एक बार, दो बार, तीन बार, उसके अलावा कोई भी ज़्यादा बार नहीं आया, तो इसका बहुलक हो जाएगा अपने चार, आंसर हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण बहुलक कहलाता है, मोड कहलाता है, ठीक है ना। The most frequent observation is called mode, ठीक है। फिर है समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण का मान कितना होता है, तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने का होता है, साठ डिग्री का होता है, ठीक है, क्योंकि तीनों भुजाएं समान होती है और साठ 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 करके तीनों भुजाएं समान और तीनों कोण समान होते हैं, ठीक है ना, तो एक सौ अस्सी हो जाएंगे, ठीक है। फिर है गुणनखंड वाला, ये क्वेश्चन हम कितनी बार ही कर चुके हैं, मतलब इसके गुणनखंड हो जाएंगे एक तो टू एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस एक्स और प्लस तीन, इस प्रकार से आप लिख देंगे और इसके फैक्टर कर लेंगे, इनमें से कॉमन आ जाएगा, इनका जोड़ा बन जाएगा, एक एक्स प्लस तीन बन जाएगा और एक आपके दो और इस प्रकार से बना लेंगे। नहीं तो देखिए इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, टू एक्स आ रहा है, और कॉमन ले लिया तो इधर आ गया एक्स प्लस थ्री, इधर आ गया प्लस वन, और इधर भी एक्स प्लस थ्री अंदर रहेगा, तो एक्स प्लस थ्री और इधर भी एक्स प्लस थ्री का जोड़ा तो अपने बन गया एक एक्स प्लस थ्री और एक आ गया टू एक्स प्लस वन, ये इसके गुणनखंड आ जाएंगे, ठीक है। और अगले में अपने को ये सिंपल सा तरीका जो हमने शुरू में भी किया कि a minus b a plus b का होल स्क्वायर करना है, तो नौ आ, क्या होगा, यहाँ पे कौन सा लगेगा, ए माइनस बी और ए प्लस बी, इसका फॉर्मूला होता है a square minus b square, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये लिखा हुआ है, इसको ऐसे लिखना अपने को। तो हमने कहा तीन का स्क्वायर कर देते हैं पहले, तीन का स्क्वायर माइनस टू एक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो होगा नौ माइनस और इसका स्क्वायर हो जाएगा अपने चार एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अगला देखते हैं, इसके चार ये हम कर चुके हैं, ठीक है, आपको मिल जाएगा अपने प्लेलिस्ट में, वहाँ पे सारे आंसर मिलेंगे आपको, ठीक है। और नेक्स्ट बोला है कि अपने को निकालना है एक्स का मान, ए ओ बी एक सरल रेखा है तो सी ओ डी, सी ओ डी कौन सा, सी सी ओ डी मतलब ये वाला कोण निकालना है। तो देखिए सरल रेखा है तो तीनों मिला के 180 होंगे, तो आपने कहा पाँच एक्स प्लस चार एक्स प्लस तीन एक्स बराबर कितना हो गया 180 डिग्री, ठीक है। सब ये जोड़ लो तो नौ और बारह, तो बारह एक्स कितना आया, बारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अब बारह यहाँ से हटा के इसके नीचे भाग में लगा देंगे, भाग इसका देंगे तो आ, कितनी बार जाएगा, आपने कहा बारह एकम बारह, ठीक है, पीछे कितना रह गया, पीछे रह गया छः, बारह पंजे साठ, तो पंद्रह बार गया। तो अपने को इसका मान चाहिए ना, तो x का मान कितना है पंद्रह आया, तो चार इंटू पंद्रह गुणा कर लीजिए, पंद्रह चौके साठ डिग्री, तो ये कितना आएगा अपने साठ डिग्री आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। ये चाहिए तो इसको पंद्रह से कर लेंगे तो पैंतालीस डिग्री ये हो गया, ठीक है, इसको भी पंद्रह से करेंगे तो सेवेंटी फाइव डिग्री ये आ जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। और फिर नेक्स्ट हमसे पूछा है कि इसमें ए बी ये वाली और ए सी ये वाली भुजा दोनों बराबर है, चलिए ठीक है ये दोनों बराबर है, और बी पैंसठ है तो ए का मान ये निकालिए। तो जब ये पैंसठ है तो ये दोनों तो बराबर होंगे, और बराबर होंगे तो बताइए कि 180 में से अगर हम पैंसठ डिग्री कम कर दें तो पीछे कितने बचेंगे, पाँच, एक कैरी चला गया यहाँ पे तो ये हो गया एक और 115, ठीक है, यहाँ पे एक ही बचेगा ना, 115, ठीक है। अब 115 में ये दोनों कोण जो है ये तो बराबर है, तो दो का भाग लगा दीजिए, ठीक है ना, तो पाँच दो दस और सात दो चौदह पॉइंट पाँच, तो एक होगा अपने सत्तावन पॉइंट पाँच डिग्री, ठीक है ना, ये हो जाएगा ए, और बी भी उतना ही होगा, सॉरी सी भी उतना ही होगा, बी दे रखा था, ठीक है। अगला देखते हैं, ये और भी सिंपल क्वेश्चन है जिसमें आपको बोला यहाँ तक, ठीक है ना, ये थोड़ा सा आगे ज़्यादा हो गया है लाइन, ठीक है ना, ये यहाँ और ये ये दोनों मिला के है अपने ये त्रिभुज है पूरा जिसमें ये उनसत्तर है, ये तीस है, तो अपने ये पता कर लेते हैं पहले। तो ये हो जाएगा अपने दोनों मिला के सौ डिग्री हो गया ये, और सौ डिग्री हुआ तो त्रिभुज के तीनों कोण एक सौ अस्सी होते हैं, मतलब ये ए कोण हो गया अपने, ए कोण है वो हो गया अपने अस्सी डिग्री, ठीक है। अब अगर ए अस्सी है तो ये डी भी कितना होगा, कोण डी भी होगा अपने अस्सी डिग्री, ठीक है ना। ये सिंपल सा आंसर है इसका, अस्सी डिग्री होगा। तो हमने इससे पूछा था बी डी सी, ठीक है ना, बी डी सी पूछा था तो बी डी सी अस्सी डिग्री हो जाएगा इसमें आंसर, ठीक है ना। और ये सारे जो है आपको वहाँ पे अपने जो वीडियो अपलोड किए हैं उसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब आपको समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसमें आधार दे रखा है, प्रत्येक समान भुजा दे रखी है, ठीक है, निकाल सकते हैं आराम से, ठीक है। सिंपल से सूत्र लगाना है आपको और फॉर्मूला लगा के निकाल देना है, ठीक है ना। फिर समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो root three upon four A square, ठीक है ना। ए स्क्वायर की जगह यहाँ पे आपको दस लिख देना, दस का स्क्वायर सौ हो गया, और सौ को अगर रूट थ्री बटे चार इंटू सौ ऐसे लिखेंगे तो ये भाग गया पच्चीस बार, पच्चीस चौके सौ, तो इसका तो आंसर आ गया पच्चीस रूट तीन, ठीक है ना। भुजा सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ये आंसर आ गया, ठीक है। इसमें वर्ग चिन्ह ज्ञात करना है, ठीक है, बड़े सिंपल क्वेश्चन है, ये आपको सारे वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है, जिसमें संख्या रेखा निर्धारित करना, ये साबित करने वाले, ये क्वेश्चन हमने कई बार कर चुके हैं पेपर्स में। आप एक बार पेपर्स जो अपलोड किए उनको एक बार और ज़रूर देख लीजिएगा। ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको वहाँ मिल जाएंगे, तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर एक बार इन क्वेश्चन को और चेक कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन और इन हर प्रश्न के उत्तर आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो नया क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन में, में से हैं और आपको भी एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, इन सभी के आंसर आपको वहाँ मिल जाएंगे। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो देखिए ये जैसे क्वेश्चन है हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कर रखा है और बार बार आपको ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है और, और भी पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है ना। तो इनको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।